हेलो दोस्तों विल्कम अगेंट तो मैं चैनल हॉट कॉंट्रिवर्सी तो आज हम बात करने जा रहे हैं बॉलीवुट के एवर्ग्रीन कपल अमिताब बच्चन और जया बच्चन की 1973 में अमिताब और जया की शादी हुई थी अचानक और जल्दबाजी में दोनों ने शादी करने का फैसला लिया था पर उन्होंने जल्दबाजी में शादी क्योंकि इस बात से अब परदा उठा है दलसल अपने शोग KBC 14 के सेट पे उन्होंने ये खुलासा किया KBC 14 के एक कंटेस्टन प्रियांका के बालों की तारीफ करते हुए कहा कि मैंने भी जया से शादी इसलिए की थी कि मुझे उनके लंबे बाल बहुत पसंद थे प्रियांका ने अपने हाथों पे एक Love Infinity का टाटू भी करवा रखा था जिसमें उन्होंने अपने पती का नाम भी लिखा रखा था उनका ये टाटू भी बिगबी को बेहिट पसंद आया जब प्रियंका ने बिगबी से पूछा क्या जया जी उन्हें फ्रेम पत्र लिखती थी तो बिगबी ने बताया कि संदेश तो कभी नहीं आया पर जब उनका मन होता था तो वो अपने हाथों से मेरे मन पसंद का खाना बना कर मुझे जरूर खिलाती थी जया ने इससे पहले नव्य के प्रोड़कास्ट वाट दा हेल नव्य पे बताया था कि बिग बी ने शादी से पहले उनके सामने कुछ सर्ट रखी थी बिग बी नहीं चाहते थे कि उनकी पतनी नौ से पाच काम करे वो चाहते थे कि उनकी पतनी काम तो करे पर रोज नहीं और ये भी चाहते थे कि जब वो फिल्म करे तो बस उसी इंसान के साथ करे जो की सही हो आपको बता दे कि जय की शादी जय के दाधी घर में हुई थी दरशर फिल्म जंजीर के सकसे के बाद बिगबी जय के साथ विदे इस चैके सलिब्रेट करना चाहते थे पर उनके परिवार ने इस चीज की जाज़त नहीं दी बिगबी के परिवार ने कहा शादी से पहले दोनों अकेले नहीं जा सकते हैं विडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कपेंट करें और सबस्क्राइब करें हमारे चैनल कॉट कंट्रोवर्सी दो थैंक यू सो मच